नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संजीव, आप देख रहे हैं all exam test series channel. तो दोस्तों, आज के हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं central selection board of constable. जो central selection board of constable है बिहार पटना का, इसमें जो है काफ़ी सारी पोस्टें निकली हुई हैं, जिनका अप्लाई करने की भी डेट यहाँ पर आ चुकी है। और जो आज मैं बताऊंगा नोटिफिकेशन के बारे में, इसका जो नोटिफिकेशन रिलीज हुआ है चौबीस तारीख को, तो उसके बारे में आपको यहाँ पर डिटेल में कुछ बताने जा रहा हूँ और जल्दी जल्दी मैं बताऊंगा आपको, जिससे कि आपको परेशानी ना हो और वीडियो भी हमारी ज़्यादा लंबी ना हो। तो आप वीडियो के अंत तक बने रहिए। मैं यहाँ पर आपको जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं वो सब यहाँ पर आपको बताऊंगा। तो देखिए, शुरू करते हैं अपनी वीडियो। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए, ये देखिए, तो यहाँ पर देखिए ये जो वेबसाइट है, इस वेबसाइट के अंतर्गत हमें आवेदन यहाँ पर करना है। और यहाँ पर ये ऑनलाइन आवेदन प्राप्ति की जो डेट है, यहाँ से पहले पहले ही हम सभी को यहाँ पर आवेदन ऑनलाइन करना है। तो यहाँ पर आप देखते रहिए, मैं आपको यहाँ पर सब तो देखिए विज्ञापन संख्या एक दो हज़ार बीस, यह फर्स्ट विज्ञापन है एक दो हज़ार बीस का। तो यहाँ पर जो वेतन की बात होती है वो इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये से स्टार्ट है और उनहत्तर हज़ार सौ पर समाप्त हो जाएगा। और रिक्तियों की यहाँ पर कुल जो पद हैं वो चार सौ चौवन पद हैं। यहाँ पर जो पोस्टें हैं वो चार सौ चौवन पोस्टें हैं। और यहाँ पर हम मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट के बारे में बात कर रहे हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर हम वही बात करेंगे जो हमारे उपयोग की होगी, अन्यथा कोई सी बात हम यहाँ पर नहीं करेंगे। तो अब देखिए जैसे ही आगे बढ़ते हैं तो मेन चीज़ यहाँ पे अभ्यर्थी की उम्र दिनांक एक एक दो हज़ार बीस, अभ्यर्थी की जो उम्र दिनांक है एक एक दो हज़ार बीस को मैट्रिक अथवा समक्ष के प्रमाण पत्र के अनुसार निम्नत होगी। सबसे पहले अनुसूचित जनजाति कोटि की महिलाओं के लिए न्यूनतम उम्र 18 वर्ष और अधिकतम उम्र 30 वर्ष यहाँ पर रखी गई है। तो इसमें जैसा हम आगे बढ़ते हैं और बहुत सारी बातें हैं जो आपको पढ़ना है। नोटिफिकेशन हिंदी में नोटिफिकेशन दे रखा है, आप संपूर्ण नोटिफिकेशन पढ़ेंगे। मैं खाली मोस्ट इंपोर्टेंट फैक्ट्स यहाँ पर आपको बताऊंगा। अभ्यर्थियों की शारीरिक मापदंड ऊंचाई के लिए कोई अंक देय नहीं है, परंतु विहित अर्हताएं पूरी नहीं करने वाली महिलाएं अभ्यर्थी असफल घोषित की जाएंगी। तो यहाँ पर ऊंचाई की बात करते हैं तो ऊंचाई अनुसूचित जनजाति की महिलाओं के लिए जो ऊंचाई है वो है 155 सेंटीमीटर। यहाँ पर नियुक्ति की प्रक्रिया है, प्रथम चरण लिखित परीक्षा होएगी, उसके बाद में जो है आपका फिजिकल वगैरह होएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर दिखा रहा है लिखित परीक्षा 100 अंकों की, लिखित परीक्षा 100 अंकों की होगी। प्रश्न पत्र दो घंटे का होगा, इसमें के कुल 100 प्रश्न होंगे और प्रत्येक प्रश्न का एक उत्तर जो आपको देना है, चार आएंगे विकल्प, उनमें आपको एक ऑप्शन चुनना है। आप सही करते हैं तो उसका यहाँ पर आपको एक नंबर दे दिया जाएगा।
देखिए अब आता है द्वितीय चरण, शारीरिक दक्षता परीक्षा। शारीरिक दक्षता परीक्षा कुल सौ अंकों की होगी। इसमें निम्नांकित स्पर्धाएं होंगी, जैसे यहाँ पर दौड़ दिखा रही है, अधिकतम पचास अंकों की दौड़ होगी। महिलाओं के लिए एक किलोमीटर अधिकतम पाँच मिनट में, एक किलोमीटर की जो रेस है यहाँ पर पाँच मिनट में मांगी गई है। अगर चार मिनट से कम में आप रेस मार देते तो आपको पचास अंक मिलेंगे। चार मिनट से लेकर चार मिनट बीस सेकंड तक आप रेस मारते हैं तो चालीस अंक है। चार मिनट बीस सेकंड से अधिक एवं चार मिनट चालीस सेकंड तक तीस अंक आपको मिलेंगे। और चार मिनट चालीस सेकंड से अधिक एवं पाँच मिनट के बीच में आप रेस मारते हैं तो आपको बीस अंक मिलेंगे। और पाँच मिनट के बाद अगर आप रेस मारते हैं तो यहाँ पर आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। तो नेक्स्ट चैप्टर आता है हमारा, देखिए गोला फेंक। यहाँ पर गोला फेंक के अधिकतम पच्चीस अंक निर्धारित किए गए हैं। महिलाओं के लिए बारह पौंड का गोला होगा, इसके न्यूनतम बारह फीट फेंकना होगा। जो मिनिमम है वो बारह फीट तक आपको यहाँ पर गोला फेंकना है। बारह फीट से तेरह फीट तक फेंकने पर नौ अंक मिलेंगे। तेरह फीट से ज़्यादा एवं चौदह फीट तक फेंकने पर तेरह अंक, चौदह फीट से ज़्यादा एवं पंद्रह फीट तक सत्रह अंक, पंद्रह फीट से ज़्यादा एवं सोलह फीट तक इक्कीस अंक, सोलह फीट से ज़्यादा एवं पच्चीस, जो सोलह फीट से ज़्यादा मांगेंगे चाहे कितने फेंक सकते हैं उन्हें पच्चीस अंक निर्धारित किए जाते हैं। अगर बारह फीट से कम फेंकते हैं तो यहाँ पर उनको कोई भी नंबर नहीं मिलेगा और वे डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। अब आती है यहाँ पर महिला की न्यूनतम ऊंचाई, जो ऊंचाई कूदनी है उनके लिए, तो जो यहाँ पर न्यूनतम ऊंचाई रखी गई है वो तीन फीट रखी गई है। अगर तीन फीट कूदते हैं तो तेरह अंक मिलते हैं। तीन फीट चार इंच अगर आप कूदते हैं तो सत्रह अंक, तीन फीट आठ इंच पर इक्कीस अंक और चार फीट से ऊपर पच्चीस अंक आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। अब यहाँ पर देखिए, जब आप इतना सारा क्वालिफाई कर जाते हैं, फर्स्ट आपको रिटर्न, सेकंड फिजिकल, तो थर्ड आपको पता ही है चिकित्सा परीक्षा होती है। अगर आप वो सब क्वालिफाई कर देते हैं तो यहाँ पर चिकित्सा परीक्षा होगी। चिकित्सा परीक्षा के बारे में दिखा रखा है, नियुक्ति के पूर्व Bihar police हस्तक उन्नीस अठहत्तर प्रपत्र संख्या एक सौ तीन के अनुसार सभी चयनित अभ्यर्थियों की चिकित्सा परीक्षण नियुक्ति प्राधिकार द्वारा कराया जाएगा। आंख, कलर ब्लाइंडनेस, श्रवण शक्ति एवं हकलाहट की भी जांच की जाएगी। नियुक्ति के लिए अभ्यर्थियों का चिकित्सीय परीक्षण में योग्य पाया जाना अनिवार्य होगा। चिकित्सीय परीक्षण में अयोग्य पाए गए अभ्यर्थियों की नियुक्ति नहीं की जाएगी। तो यहाँ पर आपको देखना है कि आपको इसमें से किसी चीज़ में भी कोई प्रॉब्लम नहीं हो। उसके बाद में आपका सत्यापन किया जाएगा, जो कि वेरिफिकेशन होता है। वेरिफिकेशन होने के बाद में आपको हुई ट्रेनिंग पे बुला लिया जाएगा। इसका जो मोड पेमेंट है वो एकदम आपको ऑनलाइन करना है। उसमें एक सौ बारह रुपये।
अनुसूचित जनजाति की महिला अभ्यर्थियों के लिए ऑनलाइन आवेदन पत्र का मूल्य एक सौ बारह रुपये यहाँ पर रखा गया है। Otherwise credit card, net banking या डेबिट कार्ड से आप पे करते हैं तो 10 या 11 रुपये जो ट्रांजैक्शन चार्ज होता है वो उसमें इंक्लूड नहीं है, वो आपको अलग से ही देना यहाँ पर पड़ेगा। और एक बात और, यहाँ पर अपना अपना जो मोबाइल नंबर है और ईमेल आईडी, अपना पर्सनल ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर डालना है, जिससे आपको भविष्य में कोई दिक्कत ना हो, क्योंकि ईमेल पर ही आपका रजिस्ट्रेशन और पासवर्ड सेंड किया जाएगा। और आपको मैं एक बात और बताना चाहता हूँ तो दोस्तों, यहाँ पर जो मोस्ट इम्पोर्टेंट बात है वो है फ़ोटो। जो आपका फ़ोटो अपलोड होगा वो जो है पीछे वाइट बैकग्राउंड होना चाहिए। फ़ोटो के पीछे जो वॉलपेपर होता है वो वाइट बैकग्राउंड होना चाहिए, सिंपल वाइट बैकग्राउंड। और फ़ोटो आपका हाल ही का खिंचा हो, ज़्यादा पुराना ना हो। और जो आप सिग्नेचर करते हैं वो हिंदी, इंग्लिश कोई सी भी भाषा में कर सकते हैं। वैसे तो यहाँ पर ऑप्शंस आप ब्लू से या ब्लैक पेन से कर सकते हैं, लेकिन जहाँ तक अच्छा रहेगा आप ब्लैक पेन से ही यहाँ पर सिग्नेचर करें। और इन बातों का आपको थोड़ा थोड़ा ध्यान रखना है और अपना फॉर्म फिल कर देना है। और ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस नोटिफिकेशन को पढ़िए और उसके बारे में आप जानकारी हासिल कीजिए। और मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि मैं आपको इसके ऑनलाइन के बारे में बताऊंगा कैसे आपको सही तरह से ऑनलाइन करना है। और जितनी भी इसके बारे में कोई खबर मुझे मिलती है तो उसको भी मैं आपको अवगत कराता रहूँगा। Thank you watching my channel.